जाए गुर्दियूख और दोस्तों मेरे चैनल सिदिसावर मंतर में आपका एक बार फिर से हारदिक स्वागत है और देखिए आज मैं आपके सामने जो वीडियो के माध्यम से जो मैं आपको बाते बताने वाला हूँ वो बाते एक महतुपूर्ण बाते हैं आपके लिए आपके लिए सभी के लिए जो भी यूट्यूब उपर साधनाएं देखते हैं या साधनाओं के बारे में सर्च करते हैं उन सभी के लिए बहुत ही महतोपूर्ण बाते हैं इसलिए वीडियो को आप पूरा देखना बिल्कोल भी स्किप मत करना ठीक है? देखे सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि यूट्यूब उपर केवल आपने साधना देखी अब साधना में कितनी सचाई है और कितनी नहीं है उन सभी चीज़ों को आप सबसे पहले आकलन जरूर कर लें क्योंकि कैई बार ऐसा होता है कि जो भोले भाले लोग होते हैं वो यूट्यूब पर साधना देख करके और उसको बिल्कुल एक्दम सच मान करके बैठ जाते हैं कि भाई बिल्कुल ऐसा ही है तो यहां पर कुछ गल्तियां हो जाती है अब वो गल्ती क्या होती है कि जो यूट्यूब पर जिसने वीडियो दी है उनसे एक बार या तो मैसेज के दूरू या फिर कॉलिंग करके उनसे एक बार जरूर पता कर लें कि जी ये साधना मैं कर सकता हूँ या नहीं कर सकता हूँ उसके बाद ही साधना सुरू करें क्योंकि कई बार ऐसा होता है कई बार नहीं जादा तर ही होता है कि अगर आपने यूट्यूब से ऐसे ही साधना ले करके और साधना सुरू कर दी या साधना की कुछ थोड़ी जो बारीकिया हैं उनसे नहीं पूछी या उनकी आग्या नहीं ली जिन्होंने साधना डाली है तो आपके लिए वो साधना घा तक हो सकती है समझे जीवन को नस्ट भेस्ट कर सकती हैं वो ये मैं आपको आज मैं बता रहा हूँ यूट्यूब के माध्यम से ही बता रहा हूँ क्योंकि मेरे पास में ऐसे कुछ अनुभाव आये हैं तो इसलिए मैंने सोचा कि अब मुझे इस पर वीडियो बना देनी चाहिए जिससे की लोग सतरक हो जाएं देखिए मेरे पास में आपसे कुछ दिन पहले एक अनुभाव आया था कि एक लड़के ने मेरे पास फॉन किया था और वो था करीब-करीब मेरे विचार से 20 या 22 साल की उमर होगी उसकी तो उसने क्या किया कि उसने ऐसे ही यूट्यूब से साधना देख ली और उसने एक अपसरा की साधना देखी ठीक है अब अपसरा की साधना उसने देख करके और बस मंतर जाब चालू कर दिया मतलब ना तो जिसने साधना दी है उससे कोई मैसेज के थरू कोई बात की और ना ही किसी वीडियो मतलब की कॉलिंग के थरू कोई बात की उससे कि भई मैं उससे पहले बात कर लूँ तब उसके बात साधना सुरू करूँ जिन्होंने भी वीडियो डाली है और साधना कैसी डाली है ये भी किसी को नहीं पता होता है कि क्या साधना की जो विदी है वो सही है या गलत है क्योंकि बहुत से यूट्यूबर्स ऐसे भी हैं कि जिन्हें साधना की विदी के बारे में बिलकुल भी नहीं पता है उन्होंने कभी साधना नहीं की है साधना छेतर से उनका कुछ लेना देना नहीं है लेकिन सिर्फ एक यूट्यूब से पैसा कमाने के उदेश से उठा करके साधना डालना शुरू कर दिया और उन साधनाओं की विदियां जो हैं वो बिल्कुल गलत है किसी किसी में तेल का दीपक बताते हैं किसी में कुछ बताते हैं तो बहुत सी विधियां ऐसी हैं जो तंत्रोक्त हो जाती है और कुछ वाममारगी हो जाती है और कुछ सात्विक भी होती है तो अब कौन सी विधी है वो ये आपको नहीं पता होता है कि ये तंत्रोक्त विधी है या फिर वाम मारगी विधी है या फिर ये सात्वी की विधी है इसके करने से आपको नुकसान हो भी सकता है या ना हो इसमें सुरक्षा घिरा लगाना पड़ेगा या नहीं लगाना पड़ेगा तो इन्हें चीजों पर जरूर आपको गौर करना चाहिए तो अब जो यूटीवर से उसने तो डाल दिया पैसा कमाने के उद्धेसे से लेकिन आपने उसको सत्यमान करके और साधना बिना किसी सूचना के और बिना किसी से पुछे और उठा करके सुरू कर दी ना तो आपके गुरू हैं ना कोई रक्षामंत्र है ना किसी बड़ी साधना को आपने अभी तक किया है ना साधना का कोई अनुभाव है तो ऐसे में फिर क्या होगा तो मेरे पास जब उस लड़के का फॉन आया तो वो लड़का बहुत घबराया हुआ था और देख लेना वो लड़का साध हो सकता है कि अगर उसने मेरे चैनल पर इस वीडियो को देख लिया तो वो कमेंट भी करेगा तो उसने अपसरा की साधना सुरू कर दी ऐसे ही यूट्यूब से ले करके और फिर उसके बाद में उसके साथ जो हुआ वो बहुत भयानक देखने वाला था जब मेरे पास उसका फान आया तो उसने मुझे से बोला कि गुरू जी मेरे पास में रात को बालों के गुच्छे मिलते हैं लेडिस बालों के मतलब की औरतों के जैसे बाल होते हैं ऐसे मेरे बिष्टर पर बाल मिलते हैं और रात को मुझे ऐसा लगता है कि कोई मेरे पास में आतर के लेट गई है और मेरे साथ में छेड़ा खानी की सुरू कर दी है उसने मुझे मैं बहुत बहुत परिशान हूँ उसने मुझे से ये कहा और वो यहां तक बोला कि वो उसकी आवाज बिल्कुल एक दब कांप रही थी देखिए मैंने उस आडियो को क्योंकि ज़्यादातर मैं आप जो भी अनुभाव आते हैं किसी के तो मैं आडियो में डाल देता हूँ उनकी आडियो डालता हूँ लेकिन यहां पर क्या हुआ कि यहां पर मैं उसकी आडियो को रिकॉर्ड नहीं कर पाया ठीक है तो इसलिए आडियो में नहीं डाल पा रहा हूँ यहां पर सत्ता के लिए लेकिन फिर भी आप लोग इसको 100% नहीं 101% सत्ते मानना जो मैं बता रहा हूँ तो अब उस क्या होता क्या है कि वो बिचारा रोया मेरे सामने फौन पर ही रोने लगा और यहां तक कहने लगा कि गुरू जी मैं मर जाऊँआ मेरा अंत समय आ गया है मिझे किसी भी तरीके से आप मेरी रक्सा कीजिए मैंने उससे पूछा बिटा कहां से तुमने जो है यह साधना ली तो उसने बताया कि मैंने वीडियो देखी एक और वीडियो से देख करके और मैंने साधना सुरू कर ली और साधना करते करते मेरे साथ में अब यह होने लगा है कि ना चाहते हुए भी मुझे सकती परिशान कर रही है बहुत ज़ादा और मैं एक मेरा जो माइंड है वो एक पागलों की तरह हो गया है मेरी सोचने विचारने की सकती बहुत ज़ादा कम हो गई है मैं मतलब करता कुछ हूँ, होता कुछ है, सोचता कुछ हूँ बड़ी परिशानी है मेरे सामने, और मुझे कुछ से कुछ चीजें दरश्यों में दिखाई देती है तो अब जब मैंने मुझसे उसकी फॉन पर बात हुई, तो पहले तो मुझे गुस्सा आया, मैं तुन्हें सही बताओं गुस्सा क्यों आया, कि तु पागल है, तुन्हें ऐसे क्यों किया कि पितलब किसी दूसरे ऐसे ही वीडियो देख करके और उठा करके साधना शुरू कर जी तुन्हें, कहां का ये तुतरा तरीका है भई पहले उसको देख लेना चाहिए कि कौन सी वीडिया, कैसी वीडिया तो उसने मुझे फिर बताया, कि गुरू जी अब जो गलती हो गई है, वो तो हो गई है उसे तो मैं उल्टा नहीं कर सकता हूँ, लेकिन आप मेरा कुछ ना कुछ समाधान कीजिए और जब वो रोने लगा, तो देखें, ये सब मेरे गुरुदेख की किरपा है और सब भगवान की किरपा है, तो उस वक्त मुझे ऐटोमेटिक अंदर से बहुत गुस्सा आया इतना तीवर मुझे गुस्सा आया, इतना तीवर गुस्सा आया कि मैंने सिर्फ मेरे मुझे दो ही वड़ निकले और मैंने उससे बहुत तेज आवाज में फौन पर ही ये कहा कि हाट पीछे बस सिर्फ इतना ही मेरे मुझे निकला था और उसके बाद वो लड़का कहने लगा कि गुरू जी मुझे क्यों धमका रहे हो आप मैंने का बेटा मैं तुझे नहीं धमका रहा हूँ बाकी अब तु एक काम कर अब तु भगवान सिर्फ का मंत्र ओम नमस्चिवाय का जाप कर और तेरा काम हो जाएगा तो उस लड़के का मेरे पास फिर करीब करीब एक हपते बाद उसका फोन आता है दुबारा मैं उस जो मुझे वो सक्ती परेसान कर रही थी और मैं अब बिल्कुल ठीक हूँ नहीं मुझे वो सपने आते हैं नहीं मेरे पास में आके कोई लेटता है और नहीं मुझे बालों के गुच्छे मिलते हैं और मेरा माइंड भी ठीक है और अब मैं पढ़ाई भी कर रहा हूँ तो मेरे कैन तो उसने जब मुझे ये कहा तो मैंने सोचा कि उसका काम हो चुका अब ये ठीक है वे लड़का तो इसके बाद फिर उसका उसने ये कहा कि गुर्दे जो भी आप आप मुझे आग्या देंगे मैं वही काम करूँगा जो मुझे आप आग्या देंगे मैं अब और कुछ नहीं करूँगा जैसा है आप मुझे से बोलेंगे मैं वैसा ही करूँगा मैंने का बेटा अब तुरे को जो करना है अब तु मुझे दुबारा फॉन करना और उसके बाद फिर मैं तुस्से बात करूँगा पहले तु ओमनमर्शिवाय मंतर का बस केबल जाप कर और अपने पढ़ाई कर तो ऐसा होता है इसलिए मैं आपको समझा रहा हूँ दूसरा मेरे पास मैं एक पहले एक 15 साल के बच्चे का आया था जिसने ये साधना की थी अग्या बेताल की साधना और वो जाकर के जंगलों में किया उसकी तो मैंने वीडियो भी डाली है इसमें वीडियो अनुभाव की वीडियो मैंने दी है और उस से मेरी बातचीत का भी रिकार्डिंग है जो मैंने वीडियो में दीया हुआ है और वह बहुत से लोगों ने देखा भी है उसको उस वीडियो को, जादतर मेरे वीवर्स इतने भी हैं उन्हों ने सब ने देखा है तो वो भी अनुभाव मैंने दिया था और दूसरा एक मेरे पास और एक अनुभाव आया है ऐसा ही एक अनुभाव आया है कि उसने भी वही काम किया हाला कि उनके गुरू कोई नहीं है केवल मतलब गुरू कोई नहीं है ना ही कोई ऐसा रक्षा मंतर था उनके पास में हाँ साइध रक्षामंत्र था हमेरे साथ बात हुई थी उनकी ये तो मैं मतलब पूर तरीके से मेरे ध्यान निरा लेकिन रक्षामंत्र था साइध और उन्होंने क्या काम किया वो उडिसा के थे हर उटाय करके सम्शान गाट पहुँच गए नदी किनारे सम्शान गाट था औ कि साधना करने जा रहा हूं तो मैं क्या करूं अब अगर वो मैसेज मुझे नहीं करता तो हो सकता है कि कोई घटना उसके साथ घट चुकी होती लेकिन उसने मुझे मैसेज किया तो मैंने उससे पूछा फिर कॉल पे मेरी उससे बात हुई मैंने उसको खुद कॉल मिलाया मैंन अंदर खड़ा हूँ इस वक्त और मुझे साधना करनी है, कौन सी? मैंने उससे पूछा, बोला जी अगिया बेताल की साधना करनी है, मैंने का बेटा एक बात बता, तुने रक्षा मंत्र किया, कोई तेरे गुरू है, गुरू मंत्र तेरे को दिया किसी ने, गुरू मंत्र की म मेरे को जवाब मिला कि नहीं, भगवान सीव को मैंने सिर्फ गुरू माना है, और बस मैं साधना करने उतर रगू, मैंने का फिर जाप कितना किया भगवान सीव के मंत्र का, तो मुझे कोई संतोष जनक उतर नहीं मिला, हाँ, उन्होंने महाकाली की साधना की थी, सम्षान गाट के अंदर महाकाली की साधना साध की थी, और साधना भी वो ऐसी की थी, कि मतलब कुछ टाइम किया था उन्होंने, लेकिन उनको हलके दूल के अनुभाव हुए थे, लेकिन उगुरता में महाकाली और बेताल की साधना करने में थोड़ा सा डेफरेंस है, अंतर है लाकि माता भी उगर है लेकिन वो माँ है, लेकिन वो जो बेताल है ना वो नहीं समझेगा कि भई तुम उसके बेटे हो या क्या हो, वो लाइन में लगा देता है फिर, क्योंकि वो बहुत उगर सकती है, तो इसलिए बेताल की साधना जो है, वो बहुत तीवर साधना है, त जिसने बताया उसका भी अता पता नहीं था मतलब कि जिसने साधना बताई थी महाकाली की जिसने मंतर दिया था उसका कहीं अता पता नहीं था कोई अगोरी था उसका उनको मालूम ही नहीं था कि कहां पर है कहते हैं कि मुझे बता करके और वो पता नहीं चले गई हैं वो तो म मैंने का फिर बिटा फिर क्यासे होगा कि मुझे बिताल की साधना करने है अब अगर वो मुझे फौन ना करते तो मैं उनको समझाता नहीं समझाता नहीं तो फिर कुछ ना कुछ घट ना घट सकती थी लेकिन उन्होंने फौन कर लिया मैंने उनको समझाया मैंने उनको वापस भीजा वहां से, शम्षान घाट से मैंने उनको वापस भीजा, कि बटा, अभी साधना करने के तुम इस लाइद में नहीं हो, कि अभी तुम यह साधना कर चखो, पहले महाकली की साधना पूर्ण करो, उसके बाद फिर तुम यह साधना करना, ठीक है, अब ये कुछ अनुभव ऐसे हैं कि जिन अनुभवों के आधार पर मैं पहता हूँ कि आप कोई भी साधना यूट्यूब से उठा करके या यूट्यूब से ऐसे ही आपको मंतरजाप बिलकुल नहीं करना चाहिए बिल्कुल भी एक बार जरूर आप यूट्यूब में जिसने भी डाला है जिसने भी साधना डाली है उससे जरूर एक बर बाद कर लेना अगर वो उसका फॉन नहीं मिलता है, कोई contact number नहीं है, कोई messaging number नहीं है उसका, तो फिर उसकी दी हुई साधना मत करो, बिल्कुल मत करो, और उस YouTube को जो channel है, उसको भी देखना बंद करो, क्योंकि जिसका कोई number ही नहीं है, जिसकी कोई message करने के लिए, contact करने के लिए, जिसका कोई अता पता ही नहीं है, तो फिर भी उसकी साधना क्यों, उसका YouTube number को देखना बंद करो, बिल्कुल एक्दम, और जो आप से message के थुरू बात करता है, या फिर calling पे भी बात करता है, उनस इतना बड़ा ही वो, अपने आपको संत महातमा बताए, यूट्यूब पर, लेकिन बिल्कुल भी साधना मत करना, ये मैं आपको आगहा कर रहा हूँ, क्योंकि कहीं ऐसा ना हो, कि आपके साथ कुछ घटनाएं घटें, और फिर आप इदर उदर phone करते हुए फिरे जाओ, कि उसके लिए हो गई प्रभू की किरपा, तो आप के लिए मैं ये समझा रहा हूँ, आगे के लिए, ठीक है, और मेरा वीडियो बनाने का इसका मेरा उद्देश वह यही था, इसी के साथ मैं वीडियो को यहीं पर समाप्त करता हूँ, तो मेरे साथ बोलिये, बोलिये वीर व